गुड मॉर्निंग आज हम लोग देखेंगे locomotive के बारे में जानेंगे कि locomotive क्या है, इसके टाइप क्लासिफिकेशन वगैरह जो जो है उसके बारे में, इसका मेंटेनेंस क्या है, कैसे है, बोगी क्या होते हैं, वो सब के बारे में हम लोग जानेंगे। तो वो सब जानने से पहले थोड़ा हम लोग locomotive के history के बारे में जान लेते हैं। और जो हम लोग ये locomotive का history देखेंगे, ये Indian railway के मतलब ओर से देखेंगे क्या history रही है Indian railway में locomotive की। तो सबसे पहले अगर locomotive की बात करें तो देखिए, जो ट्रेन में इंजन होती है, वो इंजन अलग अलग performance based like steam engine, diesel engine. तो जो सबसे पहले इंडियन में जो रेल चली थी वो आप देख सकते हैं, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को तीन बज के पैंतीस मिनट अपराह्न में ये ट्रेन चली थी, पहली पैसेंजर ट्रेन। और इसकी बात करें तो ये जब मुंबई में है वहाँ से बोरी बंदर से लेकर के थाने तक चली थी, जो लगभग चौंतीस किलोमीटर की डिस्टेंस कवर की थी। और इसमें चौदह कोच बोगी लगे हुए थे और जिसमें ट्रेवल कर रहे थे लगभग हमारे चार सौ पैसेंजर, ठीक है। और ये जो दूरी थी चौंतीस किलोमीटर की, इसको कंप्लीट करने में ये लिया था लगभग एक घंटा पंद्रह मिनट के आसपास। ये हमारी थी फर्स्ट, मतलब लोको locomotive नहीं कहेंगे तो फर्स्ट ट्रेन कहेंगे। अब फर्स्ट ट्रेन जब चल गई तो इसके बारे में हम लोग और आगे बढ़ेंगे तो जानेंगे कि जैसे जैसे टाइम आते गया मॉडिफिकेशन होते गए और आते गए। और जो मेरा स्टीम इंजन था वो कोल कोल से मतलब बर्निंग होकर के स्टीम से बन करके हमारा locomotive चलता था, या फिर कोल हो गया, वुड हो गया, इस सब के बर्निंग से। लेकिन धीरे धीरे समय चेंज हुआ और हम लोग के पास एक नया मिला जो डीजल इंजन मिला। और 1915 आपका 1915 में हम लोग का फर्स्ट डीजल locomotive मिला। हम लोग देख सकते हैं, ये रहा, देखिए ये हम लोग का फर्स्ट डीजल locomotive है जो 1915 में मिला था। और मतलब देखिए तुलना स्टीम के तुलना में तो ये फास्ट ज़्यादा थी, इन स्पीड बहुत तेज़ चलती थी। तो डीजल इंजन को स्विच किया गया हमारे स्टीम इंजन से निकल करके। और हम लोग बात करें लास्ट स्टीम इंजन की तो वो अभी भी है, हम लोग देख सकते हैं। आ, मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए, हम लोग की सबसे लास्ट स्टीम इंजन है, उसका नाम है शेरे पंजाब।
जो देखिए ये ये है लास्ट स्टीम इंजन शेर पंजाब। देखिए लास्ट स्टीम इंजन जो ब्रॉड गेज के लिए बनी है और इसका जो लास्ट जर्नी वो छः दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ। उसके बाद इसको जालंधर के फिरोजपुर में रख दिया गया, मतलब हेरिटेज के तौर पे है कि देखने के लिए है। तो हम लोग जैसे जैसे टाइम आते गया वैसे वैसे हमने पहले स्टीम, फिर डीजल, फिर डीजल इलेक्ट्रिक, और डीजल इलेक्ट्रिक के बाद हम लोग फिर इलेक्ट्रिक इंजन पे शिफ्ट हो गए। आज के डेट में लगभग 2030 तक टारगेट है कि जीरो कार्बन इमिशन के थ्रू हम लोग को टोटल इलेक्ट्रिफिकेशन करके हर जगह इलेक्ट्रिक इंजन चलाना है, डीजल इंजन का यूज भी पूरा बंद कर देना है। तो अब आते हैं हम लोग इलेक्ट्रिक इंजन के हिस्ट्री के बारे में। अब इलेक्ट्रिक इंजन के हिस्ट्री की बात करें तो हम लोग का जो पहला इलेक्ट्रिक इंजन था, आई होप आप लोग पढ़े होइएगा, वो हम लोगों को हिस्ट्री में बहुत जगह पढ़े हैं कि फर्स्ट जो इलेक्ट्रिक इंजन है वो है, देखिए फर्स्ट इलेक्ट्रिक इंजन तीन फरवरी 1925 को चला था, ठीक है। और इस मामले में जो हिंदुस्तान था, भारत हमारा, वो वर्ल्ड का चौबीसवां देश बना जहाँ पे इलेक्ट्रिक इंजन बना था या चला था उस समय। अब इसकी बात करें तो कुछ कुछ चीज़ें जान लेते हैं। Electric engine, first electric engine में क्या था कि ये रनिंग 1925 में हुआ था। कब? तीन फरवरी, तीन फरवरी 1925 को हुआ था। टाइम था लगभग वही दस बजे एम के आसपास। तो ये इलेक्ट्रिक इंजन था जो ये रन कर रहा था, वो लगभग रन कर रहा था पंद्रह सौ वोल्ट डीसी पे, ओके। और ये लगभग जो इससे पहले डिस्टेंस कवर की थी वो 9.5 माइल का डिस्टेंस कवर किया था। और इसको जो झंडे दिखाया था उस समय के जो हमारे मुंबई, बॉम्बे कहलाता था ना उसमें, बॉम्बे के गवर्नर, जो गवर्नर थे L O Wilson sir, sir L O Wilson, उन्होंने इसको ग्रीन झंडी दिखाया था। तो ये हमारा फर्स्ट इंट्रो हुआ था इलेक्ट्रिक इंजन का भारत में। अब हम लोग इससे आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ेंगे तो हम लोग देखेंगे कि इलेक्ट्रिक इंजन के बारे में हम लोग अब धीरे-धीरे जानेंगे। तो पहला इलेक्ट्रिक इंजन जो आया था उन्नीस सौ पच्चीस में आया था और इसको हम लोग शायद ब्लैक ब्यूटी के नाम से जानते थे, आई थिंक ऐसा ही मैंने कुछ पढ़ा था। अब हम लोग बढ़ते हैं इसमें आगे और सबसे पहले देखते हैं कि जो इलेक्ट्रिक इंजन है इसमें इसका क्लासिफिकेशन कैसे होता है, ठीक है। तो <clears throat> क्लासिफिकेशन की बात करें इलेक्ट्रिक इंजन में तो आ, जैसे कि हाँ, nomenclature and classification of electric loco, ठीक है। हम्म, देखिए सबसे पहले जब भी हम लोग इंजन का नाम सुनते होंगे, जैसे अभी सबसे लेटेस्ट इंजन जो आया है उसको बोलते हैं हम लोग डब्ल्यू ए जी ट्वेल्व, ये आप लोगों ने सुना होइएगा। तो इसमें ये नोमेनक्लेचर जो हम लोग पहले जानेंगे, तो जब नोमेनक्लेचर जान जाएंगे तो ऑटोमेटिक इसके हम लोग क्लासिफिकेशन को भी समझ में आने लगेगा। तो जो सबसे पहला लेटर होता है हमारा, जो सबसे पहला लेटर है उसको देखेंगे तो जो ये है दिख, आ, ये गेज को दिखाता है कि जो इंजन है वो किस गेज पे यूज होता है। जैसे डब्लू है तो ब्रॉड गेज जिसकी चौड़ाई होती है one point six seven six metre, अगर वाई है तो मीटर गेज जिसकी चौड़ाई वन मीटर होती है, जेड है तो नैरो गेज जिसकी चौड़ाई one point sorry zero point seven six two metre और नैरो गेज की लंबाई zero point six zero nine metre. पहला जो लेटर है वो इसका गेज को बताता है। नॉमेनक्लेचर की बात कर रहे हैं तो पहला लेटर जो है वो गेज को बताता है, और जो दूसरा लेटर है, दूसरा लेटर वो दूसरा लेटर बताएगा हमारा सोर्स ऑफ पावर। ये रहा, ये हमारा दूसरा सोर्स ऑफ पावर को बताएगा कि इस इंजन में जो पावर का सोर्स, वो सोर्स क्या है। एग्जाम्पल के लिए अगर डी लिखा हुआ है तो डीजल इंजन, सी लिखा हुआ है तो डीसी पे चलने वाले DC traction सिस्टम के इंजन है, अगर ए लिखा हुआ है तो ये एसी ट्रैक्शन पे चलेगी, और सी एंड ए लिखा हुआ है तो इसको हम लोग एसी पे यूज कर सकते हैं और डीसी पे भी यूज कर सकते हैं। और अब बात करें थर्ड वाली लाइन की, और सॉरी थर्ड लेटर की, तो थर्ड लेटर दिखाता है इसका एप्लीकेशन कहाँ है। जैसे एम लिखा हुआ है तो mix traffic, mix traffic means capable for goods also for passenger, ठीक है। तो एम है मिक्स मतलब गुड्स के लिए, पैसेंजर के लिए भी। पी लिखा हुआ है तो पैसेंजर के लिए, जी लिखा हुआ है तो गुड्स के लिए, जैसे यहाँ जी लिखा हुआ है तो ये गुड्स के लिए है, गुड्स को कैरी करने के लिए है। एस लिखा हुआ है तो ओनली फॉर शंटिंग, और यू लिखा हुआ है तो मल्टीपल यूनिट, इसमें से ई एम यू होते हैं जो ट्रेन चलते हैं ई एम यू, जिसमें ढेर सारी इंजन लगी होती है बीच बीच में, उसको ई एम यू बोलते हैं।
और या डीएमयू में। तो ये हमारा इसका एप्लीकेशन के आधार पर। और जो सबसे लास्ट में रहता है आ, कुछ नंबर रहते हैं, वो उसके जो locomotive का जो क्रोनोलॉजी है उसका कौन सा जनरेशन है या कौन सा मॉडल है उसको बताता है। जैसे W A G nine, W A G ten, eleven, वो दोनों सक्सीड नहीं हुए थे, या फिर जैसे W G five, W G six, तो ये जो बताता है ये उसका कौन सा जनरेशन चल रहा है उसको डिनोट करता है। अब कभी-कभी सुनते होइएगा कि बीच में कैसे माने डब्ल्यू जी फाइव है और डब्ल्यू ए जी सेवन है, सिक्स गायब है, तो सिक्स तो मार्केट में आया होगा लेकिन उसमें खराबी की वजह से वो रन नहीं कर सका या वो इनिशियल कंडीशन में उसको हटा दिया गया, इसलिए उसको हम लोग नहीं देखते हैं। तो ये हमारा रहा nomenclature of electric locomotive. Electric locomotive या डीजल locomotive को नॉमेनक्लेचर कैसे करते हैं वो इस आधार पर करते हैं। तो अब आप कोई भी इंजन का नाम देख करके बता सकते हैं कि ये जो इंजन है ये हमारा आ, किस मतलब ये ब्रॉड गेज के लिए है, नैरो गेज के लिए है, वो पहले लेटर से जान जाएंगे। और दूसरे से देख लेंगे ये किस पे चलने वाली है, किसके लिए चलने वाली है और ये कौन सी जनरेशन की, कौन सी जनरेशन की या कौन से नंबर की locomotive है उसको क्रोनोलॉजिकली में, ठीक है। अब हम लोग एक एग्जांपल देखते हैं, ठीक है। एक एग्जांपल देखते हैं। अगर आप लोगों ने सफ़र किया होगा ट्रेन में तो डब्ल्यू ए पी फोर को देखे होंगे, ये शायद रेड कलर का थोड़ा सा होता है, ये बेसिकली पैसेंजर ट्रेन के लिए ही है, तो जान सकते हैं कि हाँ। अब देखिए इसका नाम है W A G four, W A P four, sorry W A P four. तो डब्ल्यू जो डब्ल्यू है ये डोनेट करता है कौन से गेज के लिए है, ब्रॉड गेज के लिए है, ओके। जो ये ए है ये डोनेट करता है किस सिस्टम पे चलेगा, तो ये एसी ट्रैक्शन सिस्टम के लिए यूज कर सकते हैं। और जो पी है ये दिखाता है ट्रैफिक कौन सा इसका है, तो ये है पैसेंजर सिस्टम के लिए बेहतर है। और जो फोर है ये डोनेट करता है कि जो ये locomotive है ये क्रोनोलॉजिकली फोर्थ इलेक्ट्रो locomotive है इस मतलब Indian railway के लिए किए जाने वाला। तो आप समझते हैं, I think आपको थोड़ा पैसेंजर और गुड्स के लिए कन्फ्यूजन होता होगा। तो देखिए जो गुड्स ट्रेन होती है उसमें हॉलिंग कैपेसिटी मतलब लोड बहुत खींचने की क्षमता होती है, विद द स्पीड जो होगा उसका लो पे, लो स्पीड होता है। लेकिन जो पैसेंजर ट्रेन होती है वो उसका लोड, लोड कैपेसिटी कम होता है, बट उसका स्पीड जो होता है वो हाई होता है और उसका एक्सेलरेशन तुरंत एकदम हाई, तुरंत एकदम लो, ताकि तुरंत तुरंत वो उसको स्टॉप एंड स्टार्ट करने में दिक्कत नहीं हो, तुरंत रन करे। तो बेसिकली हमारा ये रहा electric locomotive के क्लासिफिकेशन और type के बारे में। तो अब हम लोग इस आधार पर क्लासिफिकेशन भी कर सकते हैं कि on the basis of traction system AC and DC.
ठीक, on the basis of gauge, तो ब्रॉड गेज पे चलने वाली, मीटर गेज, नैनो गेज पे चलने वाली। फिर पैसेंजर के आधार पे तो हम लोग देख सकते हैं कि goods train and passenger train and someone mix train जो दोनों के लिए कैरी कर सकती है, उसका हम लोग जो और मतलब स्पीड और जो हॉलिंग कैपेसिटी है उसको मीडियम रखते हैं ताकि वो लोड के लिए भी यूज कर सके, मतलब गुड्स के लिए भी और पैसेंजर के लिए भी। अब हम लोग आगे चलते हैं और देखेंगे power circuit. Power circuit के बारे में हम लोग देखेंगे। तो electric locomotive के अगर power circuit की बात करें तो सबसे पहले हम लोग उसका बेसिक देखेंगे कि इलेक्ट्रिक बेसिक power circuit क्या होता है। ओके, देखिए electric locomotive एकदम सिंपल फंडा है। सबसे पहले हमारा क्या दिख रहा है, एसी ओवरहेड लाइन। तो ये हमारा एसी ओवरहेड लाइन हो गया। इसके थ्रू हम आते हैं, पेंटोग्राफ लगाते हैं और पेंटोग्राफ सप्लाई लेते हैं इंजन में। आप समझ सकते हैं कि ये एक इंजन है, यहाँ व्हील लगा हुआ है, ठीक है। तो पेंटोग्राफ लगा, वहाँ सप्लाई आया। अब सप्लाई को ऑन ऑफ करने के लिए हमारे पास होते हैं सर्किट ब्रेकर। ये सेक्शन, ये हमारा सर्किट ब्रेकर है। अब सप्लाई सर्किट ब्रेकर पे आने के बाद आते हैं हमारे ट्रांसफार्मर में, जो हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में कन्वर्ट करने का काम करता है। अब जब सप्लाई ट्रांसफार्मर में आ जाएगा तो इसका सेकेंडरी से हम लोग उठा कर देंगे टैप चेंजर में। टैप चेंजर बेसिकली क्या होता है कि हम लोग डिफरेंट वोल्टेज लेवल प्राप्त करने के लिए टैप चेंजर का यूज करते हैं। तो इसमें टैप और ट्रांसफार्मर का टैप चेंजर से हम लोग जो एसी आउटपुट निकलता है, एक रेगुलेटेड एसी आउटपुट निकलता है कि किस वैल्यू पे हमको चाहिए, उस रेगुलेटेड एसी आउटपुट को हम लोग रेक्टिफाई करके डीसी में कन्वर्ट करते हैं। और रेक्टिफाई के साथ उसमें हम लोग डिफरेंट टाइप के फिल्टर वगैरह लगा करके उसको हम लोग प्योर डीसी में कन्वर्ट करके हम लोग ट्रैक्शन मोटर को देते हैं। और जिसका रिटर्न पाथ है एसी का, एक तो ऊपर से ट्वेंटी फाइव के पे आ रहा है और यहाँ से एक आता है हमारे पास व्हील से निगेटिव पाथ पूरा होता है, जिसको हम लोग रिटर्न रेल कह करके मतलब पूरा सर्किट को कंप्लीट करता है। तो बेसिक ये एक power circuit डायग्राम है locomotive, electric locomotive का। अब इसमें थोड़ा इसमें और डीप जाके हम लोग देख सकते हैं कि इसमें क्या-क्या होता है। हम्म, देखिए। तो सबसे पहले है कि हमारे यहाँ ऊपर से लेने के लिए ओ एच ई है। ओ एच ई को लेने के बाद हमारा आता है कलेक्ट, पेंटोग्राफ से कलेक्ट करेंगे ओ एच ई को। उसके बाद आता है जिसको डी जे बोलते हैं, सर्किट ब्रेकर हो गया, बी पॉइंट, यहाँ आने का सर्किट ब्रेकर मिल गया। फिर सी पॉइंट है ट्रांसफार्मर, फिर यहाँ आने के बाद यहाँ पर ट्रांसफार्मर नीचे सेक्शन में एसी के इंस्टॉल होते हैं, तो यहाँ ट्रांसफार्मर के पास आ गया। अब जब ट्रांसफार्मर के पास आ जाएगा तो ट्रांसफार्मर से दो पाथ निकलता है, आप देख सकते हैं। एक जाता है R S I rectifier block unit होता है, मतलब बेसिकली ये रेक्टिफिकेशन का काम करता है। तो यहाँ से निकल के ये आया रेक्टिफायर में, ओके, रेक्टिफायर से आया फिल्टर में, तो ये हमारा रेक्टिफायर से आएगा फिल्टर में, यहाँ से निकला ऐसे, फिर निकला फिल्टर में। अब फिल्टर में आने के बाद जब डीसी में फिल्टर्ड हो गया तो इसको हम लोग डिफरेंट एक यहाँ पे दिए, यहाँ पे दिए, यहाँ पे दिए, तो ये दोनों में सप्लाई दे दिए। सेम तरीका से है, इधर भी मोटर लगे हुए हैं तो इधर भी हम लोग सप्लाई दिए। तो ये हमारा एक तरह से हो गया डायग्राम, power circuit डायग्राम। लेकिन साथ में हमको ऑक्सिलियरी सप्लाई की भी ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि इंजन को शुरुआती में स्टार्ट करने के लिए, पेंटो को अब ऊपर उठाने के लिए यहाँ पे एयर की प्रेशर चाहिए। मैं बता चुका हूँ पहले ही, वीडियो में देख सकते हैं कि एयर को प्रेशर चाहिए पेंटो को उठाने के लिए। अब वो एयर को प्रेशर को प्राप्त करने के लिए हम लोग कंप्रेसर को चलाते हैं और कंप्रेसर को लगभग छः के जी के आसपास का आई थिंक प्रेशर चाहिए, तो वो प्रेशर प्राप्त करने के लिए हम लोग बैटरी से चलाते हैं। तो बैटरी वगैरह को चार्ज करने के लिए हम लोग इसी ट्रांसफार्मर से एक टैपिंग लेकर के और वो देते हैं, स्टैटिक कन्वर्टर होता है, मतलब बेसिकली वो ए सी टू ए सी कन्वर्टर ही होता है, जो वो ए सी नहीं, ए सी टू डी सी नहीं, sorry A C to A C converter होता है, जो डिफरेंट वोल्टेज लेवल पर रहते हैं, जैसे कि single phase to three phase, इस टाइप के नए नए समय समय के साथ उसको अपग्रेड भी किया गया है। तो अभी तो स्टैटिक कन्वर्टर यूज होता है, तो वो ए सी कन्वर्टर क्या करता है, सिंगल फेज को थ्री फेज में कन्वर्ट करके और वो कंप्रेसर और ब्लोअर, जैसे मोटर रन होगा, ट्रैक्शन मोटर, उसको ठंडा करने के लिए ब्लोअर चाहिए, तो वो ब्लोअर को सप्लाई देगा, ट्रांसफार्मर कूलिंग करेगा, रेक्टिफायर यूनिट को कूलिंग करेगा, तो इसके लिए डिफरेंट टाइप के ब्लोअर को सप्लाई जाता है। इसके अलावा ब्रेकिंग अरेंजमेंट के लिए कंप्रेसर को भी सप्लाई जाता है, जो लगभग 380 वोल्ट थ्री फेज पर सप्लाई जाता है, ये हमारा कंप्रेसर को भी सप्लाई जाता है। और उसके बाद बैटरी चार्जर को जाता है, जो डीसी को एसी को डीसी में कन्वर्ट करके बैटरी को चार्ज करने का भी काम करता है।
अब इसमें कुछ डाटा देख सकते हैं आप, जैसे कि O H twenty five के पे आता है। ओके, ट्रांसफार्मर हमारा 750 वोल्ट एसी सर्किट पे कन्वर्ट करता है, फिर उसको 750 वोल्ट डीसी पे भी कन्वर्ट किया जाता है रेक्टिफायर की मदद से। उसके बाद वही 750 वोल्ट को रेगुलेट करते हुए हम लोग डीसी सीरीज मोटर जो होता है उसमें देते हैं। लेकिन ये एक कन्वेंशनल पुराने वाले लोगों के हैं, समय के साथ चेंज हो रहा है और तो आजकल तो लगभग थ्री फेज लोको आ गए हैं। इट मीन्स कि वो सिंगल फेज को थ्री फेज में कन्वर्ट करके देगा। इससे क्या होता है, डीसी मोटर का मेंटेनेंस वगैरह बहुत टफ होता है, क्योंकि उसमें स्टैटिक एंड ये मूविंग दोनों वाइंडिंग होते हैं। तो इस सब चीज़ को देखते हुए अब वो जो ये है ट्रांसफार्मर हमारा है, ये जो सॉरी मोटर है वो थ्री फेज इंडक्शन मोटर का हम लोग यूज करते हैं। इसमें हम लोग को स्पीड कंट्रोल काफ़ी स्मूथ ही मिलता है, उसमें दिक्कत नहीं होता है, क्योंकि आजकल हमारी टेक्नोलॉजी बहुत मजबूत हो गए हैं तो वो कंट्रोलिंग में कोई दिक्कत नहीं होता है। अब हम लोग देख सकते हैं कि यह पावर सर्किट डायग्राम देख लिए हैं, तो अब हम लोग देखेंगे अब हम लोग देखेंगे ये power circuit एक्चुअल कि मतलब कैसे होता है और साथ में उसका आ, ये क्या कहते हैं उसको auxiliary circuit. ये आप पिक्चर देख सकते हैं। देखिए, तो सबसे पहले है हमारा सर्किट दो पार्ट में बचा हुआ है। जैसे कि power circuit बात करें तो इसमें एक ही चीज़ को दिखाया गया है तो उसे समझने में आसानी हो। तो सबसे पहले सेम कंडीशन 25 के वी पे आ रही है, सर्किट ब्रेकर को आया। ओके, ये सर्किट ब्रेकर सिस्टम को दिया ट्रांसफार्मर को, ट्रांसफार्मर एसी को डीसी में कन्वर्ट, सॉरी एसी को एसी में लो वोल्टेज पे कन्वर्ट किया, वो लो वोल्टेज दिया टैप चेंजर को, टैप चेंजर डिफरेंट टैप पे चेंज करते हुए देगा रेक्टिफायर यूनिट को, रेक्टिफायर यूनिट देगा स्मूथिंग रिएक्टर। ये एक रिएक्टर बेसिकली होता है जो इम्पल्सेटिव डीसी को प्योर डीसी में कन्वर्ट करता है। अब जब डीसी में कन्वर्ट हो गया तो हम लोग एक कॉन्टैक्टर लगे होते हैं हर मोटर के लिए अपना अपना, उस कॉन्टैक्टर को देते हैं। कॉन्टैक्टर बेसिकली क्या होता है कि मोटर को सप्लाई को कॉन्टैक्ट करने का काम करता है, मतलब सप्लाई को फीड आगे करता है। बेसिकली वो सिर्फ कॉन्टैक्ट होता है, स्विच की तरह होता है जो कॉन्टैक्ट ओपन और ब्रेक करता है मोटर के लिए। और चूँकि मानिए अगर लोको को, को उल्टा चलाना है तो ऐसा तो नहीं है कि उसको घुमा लेंगे, उसका डायरेक्शन फिक्स रहता है, तो उसके लिए हम लोग लगाते हैं रिवर्सर। रिवर्सर बेसिकली क्या होता है कि मोटर में सप्लाई को अपोजिट करने का काम करता है। और उसके बाद हम लोग लगाते हैं ये देखिए D B R grid. Basically क्या होता है कि मोटर को ट्रैक्शन पावर देना है या उसको ब्रेकिंग पावर देना है। एग्जाम्पल के लिए हम लोग रीजनरेटिव ब्रेकिंग पढ़े होंगे या डायनामिक ब्रेकिंग। इसमें बेसिकली मोटर के हम लोग इलेक्ट्रिकल सप्लाई से कंट्रोल करके उसका स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं या ब्रेकिंग भी अप्लाई कर सकते हैं। उसको देखने के लिए हम लोग ट्रैक्शन या ब्रेकिंग सिलेक्टर लगाते हैं। अगर ट्रैक्शन सेलेक्ट ट्रैक्शन को सिलेक्ट करेंगे तो मोटर को पावर मिलेगा और मोटर तेज़ चलेगा। अगर ब्रेकिंग को सप्लाई करेंगे, अप्लाई मतलब उसको सेलेक्ट करेंगे तो वो मोटर में ब्रेकिंग इफर्ट लगाएगा और ट्रेन को स्लो करने का काम करेगा। रीजनरेटिव ब्रेकिंग भी इसी कंडीशन में होती है। और उसके बाद हम लोग देखेंगे यहाँ ट्रैक्शन मोटर वन है, टू है और थ्री है। इसके बाद ये होते हुए हमारा सर्किट पूरा होता है। अब साथ में देख सकते हैं ये निगेटिव पाथ हो गया रेल का। अब साथ में लोग देख सकते हैं कि ऑक्सिलरी सप्लाई, ऑक्सिलरी सप्लाई तो वही ट्रांसफार्मर जो है उसी से निकलता है दूसरे वाइंडिंग से, वो आते हैं हमारे स्टैटिक कन्वर्टर में। आजकल मॉडर्न स्टैटिक कन्वर्टर आ गए हैं। ये सिंगल फेज को थ्री फेज में कन्वर्ट करता है। जो डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज लेवल है अप्रॉक्स नौ सौ पचास साठ के आसपास है, वो आते हैं अलग अलग यूज के आधार पे। जैसे बता चुके हैं कंप्रेसर के लिए, बैटरी चार्जर के लिए, तो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के देने के लिए single phase to three phase जो जो स्टैटिक कन्वर्टर वो कन्वर्ट करके हमारा सप्लाई देता है। तो अगर आप डायग्राम बनाना चाहें तो जो ये सेक्शन है देखिए, सॉरी, हाँ ये सेक्शन अगर आप इतना बनाते हैं तो ये पावर डायग्राम हो गया, ठीक है। और ऑक्सिलरी डायग्राम बनाने के लिए जैसे कि आप इतना बना सकते हैं, ये ऑक्सिलरी डायग्राम हुआ, लेकिन इसमें जैसे दिखाया गया है ये कंप्रेसर दिखाया गया है, तो आप इसमें ब्लोअर भी दिखा सकते हैं। जैसे सिर्फ कंप्रेसर दिखाया गया है तो आप इसमें ब्लोअर भी दिखा सकते हैं। एक ब्लोअर हो जाएगा आपका ट्रैक्शन मोटर के लिए, दूसरा ब्लोअर आपका हो जाएगा रेक्टिफायर के लिए, रेक्टिफायर कूल करने के लिए, फिर एक ब्लोअर हो जाएगा आपका स्मूथिंग रिएक्टर कूल करने के लिए। तो ये आपका बन जाएगा ऑक्सिलियरी सर्किट। ये हमारा बेसिकली सर्किट डायग्राम हो गया electric locomotive का। अभी इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग देख लेंगे बोगी क्या होती है, बोगी अरेंजमेंट क्या होती है, बोगी के आधार पर हम क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं, फिर electric locomotive का मेंटेनेंस क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है। Thank you.